नमस्कार दोस्तों, 40 वर्ष की इनकी आयु है। 36 वर्ष की आयु के बाद इनके जीवन में एकदम चमत्कार हुआ था। जब पहली बार ही इनकी हथेली आई थी हमारे पास, तो मैंने एकदम साफ शब्दों में इनके लिए एक संबोधन किया था, संबोधित किया था चीज़ों को कि आप 35 वर्ष की आयु तक एक एक पाई के लिए तरसे होंगे, लेकिन 35 वर्ष की आयु के बाद आपके जीवन में बहुत बड़ा चमत्कार हुआ होगा, आपके जीवन में बहुत बड़ी उपलब्धि आई होगी, आपके जीवन में बहुत बड़ी प्रगति आई होगी। इसका रीजन आज की वीडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा। और जितने भी व्यक्ति इस वीडियो को देखेंगे, अगर वो आज के समय में तकलीफ में है, परेशान है, हताश व निराश है, तो उनको हताशा, निराशा या परेशानी की आवश्यकता नहीं है। अगर उनके हाथ पर भी इस प्रकार के चिन्ह व आकृति दिखें तो उनके जीवन में भी स्पेशली चमत्कार होगा। तो प्रत्यक्ष के लिए प्रमाण की क्या आवश्यकता है, आज के वीडियो के माध्यम से चीज़ों को देखने की ज़रूरत है, देखने की आवश्यकता है कि कौन से योग थे, किस प्रकार के चिन्ह थे, किस प्रकार की आकृति थी जो इस बात का संबोधन किया गया है, और कौन से योग आप किस तरीके से चीज़ों को देखेंगे। और इनका जो कुछ प्रश्न है, कुछ मूलभूत कुछ क्वेश्चंस है जो मैंने दोनों चीज़ देखा, कुंडली हाथ दोनों देख के वेरीफाई किया कि अभी जो इनका ग्रोथ चल रहा है लाइफ में, ये इस प्रकार का ग्रोथ कब तक बना रहेगा और जीवन में आगे कितने बड़े ग्रोथ को ये प्राप्त कर पाएंगे, कितनी बड़ी सफलता को ये प्राप्त कर पाएंगे, कितने बड़े उन्नति को ये प्राप्त करके आगे बढ़ पाएंगे, और जीवन की गाड़ी कब तक चलेगी, कब तक जीवन रहेगा, और ईश्वर की भक्ति भी ये करना चाहते हैं। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को हमने गहराई पूर्वक सुन लिया है, समझ लिया है। अब बताने का कोशिश करूंगा, जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर बात करके आज की वीडियो के माध्यम से समझाएंगे। तो अगर मैं सकारात्मकता की बात कर लूँ तो उसके पहले आप समझिए संघर्ष का रीजन क्या था। मैं प्रायः कहता हूं कि भाग्य रेखा एक बहुत महत्वपूर्ण रेखा होती है आपके हाथ पर। अगर आपके हाथ पर एक सुडौल सुगठित भाग्य रेखा है तो आप भाग्यशाली हैं। तो अब इनके हाथ पर दिक्कत क्या था, स्टार्टिंग फेज से भाग्य रेखा नहीं थी। तो जब भाग्य रेखा हाथ पर मौजूद ना हो तो ये जीवन में डेफिनेटली संघर्षों को बताता है, ये जीवन में डेफिनेटली तनाव को ये बताता है। इस केस में व्यक्ति के जीवन में तनाव, संघर्ष व परेशानी बनी रहती है। तो शुरुआती दौर से भाग्य रेखा नहीं थी। अब चमत्कार कैसे हुआ वो देखिए आप। 35 वर्ष की आयु के बाद ना भाग्य रेखा बहुत ही अच्छी थी और यहाँ पर एक बहुत बढ़िया स्क्वायर बना था। स्क्वायर के साथ साथ यहाँ पर एक ट्रायंगल्स था, इसके बाद एक और ट्रायंगल्स था, इसके बाद एक और ट्रायंगल्स था। मतलब ये जो आकृति बन गया ना, तो मैं आपको लिखित रूप में दे सकता हूं पचपनवें वर्ष की आयु तक, 55 वर्ष की आयु तक आपके जीवन में परेशानी नहीं रहेगी। 55 वर्ष की आयु तक आपके जीवन में तनाव नहीं रहेगा। जिस तेज गति से आप प्रगति कर रहे हैं, जिस निरंतर गति से, निरंतरता के साथ आप जीवन पर ग्रोथ कर रहे हैं, वो निरंतरता चलती रहेगी आपकी।
पचपन वर्ष के बाद भी निरंतरता रहेगी, क्योंकि भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक है, तो आपको आगे ग्रोथ, प्रगति, धन लाभ, इन चीजों के लिए सोचने की आवश्यकता नहीं है। अब इसके बाद आप देखिएगा तो यहां पर एक सूर्य रेखा दिखी एक स्पष्ट, यहां पर एक और सूर्य रेखा दिखी स्पष्ट। फिर आप आगे देखोगे तो यहां पर सूर्य रेखा इस प्रकार से बड़ी बड़ी नजर आ रही है। अगर किसी भी व्यक्ति के हाथ पर सूर्य रेखा बड़ी हो, सूर्य रेखा एक से अधिक हो, ये फॉर्चून की रेखा होती है, ये संस्कार की रेखा होती है, पराक्रम समर्पण तेज की रेखा होती है, तो व्यक्ति अपने पराक्रम के दम पर, व्यक्ति अपने समर्पण के दम पर, व्यक्ति अपने तेज के दम पर जीवन में आगे बढ़ते हैं, बहुत बड़े मुकाम पर जाते हैं, बड़े ग्रोथ को प्राप्त करते हैं, बड़े प्रगतियों को प्राप्त करके जीवन पर नए नए अचीवमेंट्स को अपने लाइफ में लाते हैं, नए नए अचीवमेंट्स को अपने जीवन में प्राप्त करते हैं। तो ये मेन सकारात्मकताएं थी, नकारात्मकताओं पर भी नजर डाल ही दिया है आपने। अब इसके बाद अगर आप देखना चाहेंगे तो और भी सकारात्मकताएं थी। अगर आप आज करोड़पति हैं, आज आप करोड़ों कमा चुके हैं, तो एक केवल एक सकारात्मकता से आप करोड़पति नहीं बन सकते। इसके उपरांत और भी सकारात्मकताएं आपके हाथ पर मौजूद होती। तो आप देखेंगे लगभग इनके सारे प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में हैं, जो एक प्रकार की राज्य कारक स्थिति को बता रही है, एक प्रकार की कंफर्टेबिलिटी को बता रही है, एक प्रकार के ग्रोथ को बता रही है, एक प्रकार के धन लाभ को बता रही है। नेगेटिविटी भी आपने देख लिया। अब देखो व्यापार है तो, लेकिन थोड़ी सी नेगेटिविटी में ना व्यापार की रेखा ऊपर नीचे चल रही है, थोड़ा जुपिटर इंपैक्टफुल कंडीशन में है। अगर इस रेगुलर इनकम को आप कंटिन्यू करना चाहते हैं, हालांकि भाग्य रेखा से कंटिन्यूटी के साथ ही दिख रही है, तो आपको बेसिकली इस चीज का उपाय करना है। आपको जुपिटर का और बुध रेखा का उपाय करना है। बहुत आगे बढ़ोगे आप, बहुत ज्यादा सफलता को प्राप्त करोगे आप, बहुत ज्यादा ग्रोथ को प्राप्त करोगे आप। ये भी लिख के ले लो आप, ये भी रियलिटी है। तो बहुत ज्यादा आगे बढ़ेंगे आप, बहुत ज्यादा ग्रोथ को प्राप्त करेंगे आप, बहुत ज्यादा प्रगति को प्राप्त करके जीवन पर आगे बढ़ेंगे आप, इस बात में भी कोई संदेह नहीं है। और संदेह रखने की आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि जीवन में ग्रोथ तो आपको होगा ही, जीवन में प्रगति तो आप करेंगे ही, जीवन में धन लाभ तो आप प्राप्त करेंगे ही, जीवन में नए नए सार्थकताओं तक आप जाएंगे ही। हाँ, तो इसका उपाय करना बेहद ज़रूरी है, ताकि जीवन में जो इसके रिगार्डिंग नुकसान लग रहे हैं ना, वो नुकसान का सामना आपको बिल्कुल ना करना पड़े। चलिए अब हम बात करते हैं जीवन रेखा से आगे के लाइफ को। क्वेश्चंस तो इनके बहुत सरल और सोबर थे कि आगे कब तक की तरक्की बनी रहेगी, तो जब तक आपकी ज़िंदगी रहेगी पैसा आता रहेगा आपके पास। तो आप देखो तो ये माइंड लाइन है, ये लाइफ लाइन, हाईली इंडिपेंडेंट। ऐसे व्यक्ति इंडिपेंडेंट रूप से कार्य करते तकरीबन, चलो सक्सेस तो आपको तीस पैंतीस वर्ष के बाद मिला, लेकिन इंडिपेंडेंट और तो आप महज बीस बाईस वर्ष के आयु से हो गए। जीवन रेखा पर ट्रायंगल से नेगेटिविटी दूर कर रही है, कंटिन्यू प्रगति की रेखाएं ग्रोथ तो कराती है। थोड़े बहुत टेंशन के लाइन बने हैं, बीच बीच में थोड़े बहुत थोड़ी बहुत चिंताएं आती रही हैं। तो वो देखो लाइफ का पार्ट है। अगर आप जीवन में आगे बढ़ रहे होते हैं, अगर आप जीवन में ग्रोथ कर रहे होते हैं, जीवन में प्रगति कर रहे होते हैं, तो कोई ना कोई चिंता, कोई ना कोई परेशानी, कोई ना कोई तनाव आपके जीवन में आता जाता रहता है, उसको इतना माइंड नहीं करते हैं अपन।
इसके बाद देखिए फिर इसके बाद भी कंटिन्यू चल रही है आपकी और रेखा निरंतर बेसिस पर चल रही है, मतलब कंटिन्यूटी के साथ है रेखा, इस बात में भी कोई संदेह नहीं है। प्रोग्रेस लाइन तो आप, प्रोग्रेस लाइन तो आपकी बड़ी अच्छी है, प्रगति तो आप करते रहेंगे, ग्रोथ तो आप करते रहेंगे, धन लाभ तो आप करते रहेंगे, जीवन में नए नए मुकाम पर तो आप जाते रहेंगे, इस बात में भी कोई संदेह नहीं है। अब देखो ये निरंतर चल रहा है, मतलब ये रुका नहीं है, ये तकरीबन साठ वर्ष तक एकदम चलेगा। उसके बाद विदेशी यात्रा के भी योग बने हैं। संभवतः पैंतालीस वर्ष की आयु के बाद आपके जीवन में विदेशी यात्राएँ हों, विदेशी धरती से धन लाभ हो, आप ग्रोथ करें, आप प्रगति करें, आप आगे बढ़े, ये तकरीबन आप पैंतीस वर्ष की आयु तक महसूस कर सकते हैं। तकरीबन आप पैंतीस वर्ष की आयु तक आप ज़्यादा ग्रोथ, ज़्यादा प्रगति, ज़्यादा धन लाभ, ज़्यादा उन्नति इस चीज़ को महसूस कर सकते हैं, इस बात में भी कोई संदेह नहीं है। लग्जरियस लाइफ के योग बने वो तो रहेगा। ये देख लो मनी मैनेजमेंट की लाइन अच्छी है, शुक्र बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ तो रहेगी, कंफर्टेबिलिटी में दिक्कत नहीं है। थोड़े बहुत टेंशन की लाइन है, बहुत ज़्यादा भी नहीं। शुक्र मंगल बढ़िया है तो जीवन अच्छा बीतता है, गजब का थंब, स्ट्रॉन्ग इच्छा शक्ति, यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। डिजायर्स के अच्छे लाइन है, महत्वाकांक्षी, बेहतरीन थंब है तो व्यक्तित्व बहुत शानदार। ऐसे व्यक्ति एक शानदार जानदार व्यक्तित्व के होते हैं। समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी समझदार है। फिंगर पर खरी रेखा इंडिकेट कर रही है। दिल बड़ा अच्छा है आपका। टिंड करी अच्छी धार्मिक आशा, सैटर्न फिंगर लंबी तो मेहनती, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर फ़र्स्ट फैलेंस तक है। तो जो बातचीत करने की शैली होती है, जिसको हम कम्युनिकेशन स्किल कहते हैं, जिसको हम वाकपटुता कहते हैं, ये बड़ी अच्छी है आपकी। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती होते हैं। यहाँ पर आप देखो हृदय रेखा काफ़ी अच्छी है, विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं। फिर आप आगे देखोगे तो यहाँ पर भाग्य रेखा दिख रही है जीवन के अंतिम समय तक, एक और भाग्य रेखा है। यहाँ से भी एक भाग्य रेखा इधर को भी जा रही है, एक गजब का स्क्वायर है, क्या बात है। यहाँ पर भी एक ट्रायंगल से बेहतरीन लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है। तो बहुत समझदार प्रवृत्ति के, समझदारी पूर्वक लाइफ में आगे बढ़ते हैं। इधर को भी नजर आ रही है एक से अधिक सूर्य रेखा, यहाँ पर सभी कुछ ट्रायंगल से बेनिफिट तो लाइफ में कराता है। अगर सूर्य रेखा ने वीनुमा आकृति का निर्माण कर लिया, जैसा इस हाथ पर आपको नजर आ रहा है, तो भाग्य रेखा बिल्कुल शुरुआती दौर से आपके साथ नहीं थी। भाग्य रेखा ने बिल्कुल आपको तनाव व परेशान किया है, लेकिन जिस प्रकार की आपकी सूर्य रेखा बनी है ना, ये ज़्यादा तनाव और परेशान जातक को कर नहीं सकती, क्योंकि जातक में एक इनर कॉन्फिडेंस जो होता है ना, ये बड़ा अच्छा होता है। और अगर आप में कॉन्फिडेंस है, आप में किसी भी चीज़ को करने की क्षमता है, आप किसी भी चीज़ को अच्छे तरीके से कर पा रहे हैं, तो ये एक बहुत ही अच्छी बात होती है, बहुत प्रबल बात होती है। फिर अब यहाँ पर देखोगे तो बुध पे करी रेखा दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है, तो बुद्धि विवेक से कार्य करने की इच्छा व तमन्ना है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं आप, बुद्धि विवेक से कार्य करके आगे भी बढ़ते हैं आप। दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जी बहुत ज़्यादा है आप में। अगर किसी भी जातक का मंगल अच्छा हो तो ऐसे व्यक्ति बड़े एनर्जेटिक होते हैं, कितने भी बीमार पड़ जाएं, कितने भी हताश हो जाएं, निराश हो जाएं, इनकी एनर्जी में कभी कमी नहीं होती। ये बड़े एनर्जी के रूप में कार्य करते हैं, बड़े पराक्रमी रूप में कार्य करते हैं, बड़े समर्पण के साथ कार्य करते हैं और अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं, मोक्ष की प्राप्ति भी करते हैं ये। क्योंकि ये जो जिनका मंगल अच्छा होता है ना, तो हनुमान जी बड़े दिल के अच्छे भी थे और बड़े पराक्रमी भी थे।
तो कहने का तात्पर्य उनमें बाहुबल भी था और मन भी बड़ा उनका साफ था। तो उस संदर्भ में व्यक्ति सबके लिए करते हैं, व्यक्ति सबके लिए करना चाहते हैं। व्यक्ति में एनर्जी रहती है पैसा कमाने के लिए, और जो नीडी पर्सन इनके पास आते हैं वो इनसे अगर दो रुपये भी मांग ले तो ये दे देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। अब यहाँ पर देखो कि चंद्रमा कितनी बेहतर स्थिति में है। चंद्रमा ने तो कमाल कर दिया। मतलब व्यक्ति के पास एक पार्टिकुलर समय के बाद बल्क में पैसा आना था, वो पार्टिकुलर समय आपका आ गया, आप इंजॉय करिए, थोड़े बहुत रेमेडी है वो कर लीजिए, बात बाकी कोई दिक्कत नहीं है। हाथ दिखाना चाहता है नंबर मिल जाएगा। धन्यवाद।